21 बाइबल का सबसे लंबा अध्याय। बाइबल के सबसे लंबे अध्याय का नाम है भजन संहिता, साम 119, जिसमें एक पद हैं। यह अध्याय ईश्वर के शब्दों, आज्ञाओं और शिक्षाओं के महत्व को दर्शाता है। बाईस सबसे छोटा अध्याय। बाइबल का सबसे छोटा अध्याय भी भजन संहिता साम से ही है, जो भजन एक सौ सतारह है। इसमें केवल दो पद होते हैं और यह सभी लोगों को ईश्वर की स्तुति करने के लिए प्रेरित करता है। त्रि बाइबल और पवित्र त्रिमूर्ति। ईसाई धर्म में पवित्र त्रिमूर्ति, होली ट्रिनिटी का विचार प्रमुख है। इसमें ईश्वर को तीन रूपों में देखा जाता है: पिता, गॉड द फादर, पुत्र, गॉड द सन, यीशु मसीह और पवित्र आत्मा, होली स्पिरिट। यह अवधारणा बाइबल के नए नियम में प्रमुख रूप से पाई जाती है। चौ निर्मित और अनंत। बाइबल के अनुसार ईश्वर ने सृष्टि को छह दिनों में बनाया और सातवें दिन विश्राम किया। इस सृष्टि की कहानी, जो उत्पत्ति जेनेसिस में वर्णित है, दुनिया के निर्माण और जीवन के सृजन के बारे में एक महत्वपूर्ण कथा है। मसीह के चमत्कार। बाइबल के नए नियम में यीशु मसीह द्वारा किए गए चमत्कारों की कई कहानियां हैं, जैसे पानी को शराब में बदलना। बाइबल और नैतिकता। बाइबल का नैतिक दृष्टिकोण गहरा और प्रभावशाली है। इसमें प्रेम, करुणा, क्षमा और सेवा के सिद्धांतों को बढ़ावा दिया गया है। यीशु मसीह के उपदेशों में विशेष रूप से दूसरों से वैसा ही व्यवहार करो जैसा तुम चाहते हो कि वे तुम्हारे साथ करें, पर जोर दिया गया है। यह सुनहरे नियम, गोल्डन रूल के रूप में जाना जाता है और यह नैतिकता का महत्वपूर्ण सिद्धांत है। साथ ही में मसीह का पुनरुत्थान। बाइबल के अनुसार यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाए जाने के तीन दिन बाद पुनर्जीवित किया गया था। यह घटना ईसाई धर्म का केंद्र बिंदु है और इसे ईस्टर के रूप में मनाया जाता है। मसीह का पुनरुत्थान ईसाइयों के लिए अनंत जीवन और मृत्यु पर विजय का प्रतीक है। भविष्यवाणियों की पुस्तक। उदाहरण के लिए प्रेरित पौलुस, अपोस्टल पॉल ने अपने कुछ पत्र तब लिखे जब वे जेल में कैद थे। इन पत्रों में उन्होंने मसीही विश्वासियों को साहस और विश्वास बनाए रखने के लिए प्रेरित किया। इक्कीस सलीब का महत्व। बाइबल में सलीब, क्रॉस का बहुत गहरा धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व है। यह वह स्थान है जहां यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया था। सलीब ईसाई धर्म का प्रतीक बन गया है, जो बलिदान, क्षमा और उद्धार का प्रतीक है।
दस आज्ञाएं। बाइबल में दस आज्ञाएं, टेन कमांडमेंट्स का विशेष महत्व है, जिन्हें ईश्वर ने मूसा को सीनै पर्वत पर दिया था। ये नैतिक नियम हैं जो यहूदियों और ईसाइयों दोनों के लिए जीवन जीने के लिए मार्गदर्शक के रूप में काम करते हैं। इनमें चोरी न करना, हत्या न करना, झूठ न बोलना और अपने माता पिता का सम्मान करना शामिल हैं। थ्री। ईश्वर का पहला नाम। पुराने नियम में ईश्वर का नाम याहवेह याहवेह के रूप में बताया गया है, जिसका अर्थ है मैं हूं जो हूं। यह नाम ईश्वर की शाश्वतता और सर्वव्यापकता को दर्शाता है। अंत समय की पुस्तक। बाइबल की अंतिम पुस्तक प्रकाशित वाक्य रेवलेशन में भविष्य में आने वाले अंत समय की घटनाओं का वर्णन किया गया है। इसमें दैवीय न्याय, स्वर्ग, नरक और मसीह के दूसरे आगमन की भविष्यवाणियां की गई हैं। संसार के अंत की भविष्यवाणी। इस समय दुष्टों का नाश होगा और धर्मी स्वर्ग में जाएंगे। यह विचार ईसाई धर्म में अंतिम दिन की अवधारणा के रूप में जाना जाता है। सृष्टि की कहानी। बाइबल की उत्पत्ति जेनेसिस पुस्तक में संसार के सृजन की कहानी दी गई है। इसमें कहा गया है कि ईश्वर ने दुनिया को छह दिनों में बनाया और सातवें दिन विश्राम किया। इस सृष्टि में दिन रात, भूमि, समुद्र, आकाश, जानवर और अंततः मानव का निर्माण शामिल था। इब्राहिम की परीक्षा। आ। पुराना नियम में इब्राहिम की कहानी अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिसमें ईश्वर ने इब्राहिम से उनके बेटे इसहाक को बलिदान करने की मांग की थी। इब्राहिम की आज्ञाकारिता और ईश्वर के प्रति उनका विश्वास इस कहानी का मुख्य हिस्सा है। हालांकि अंत में ईश्वर ने इब्राहिम के बेटे की जगह एक मेढ़ा भेजकर उसकी परीक्षा ली थी। सामूहिक वितरण। बाइबल की शिक्षा और संदेश को व्यापक रूप से फैलाने के लिए यह पुस्तक विभिन्न प्रचारकों द्वारा विश्व के विभिन्न हिस्सों में ले जाई गई। गुटेनबर्ग बाइबल, जिसे जर्मनी के जोहान्स गुटेनबर्ग द्वारा 1455 में छापा गया था, छपी हुई पहली बड़ी पुस्तक थी और यह छपाई क्रांति की शुरुआत मानी जाती है।